नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आपको एक बहुत बड़ा अपडेट इसमें देंगे हम लोग। आप लोग देखेंगे लास्ट तक बने रहेंगे। इसमें असम राइफल के बारे में आपको सारी जानकारी दिया जाएगा, जो रिक्रूटमेंट रिक्रूटमेंट होने वाला है, कब से कब तक होगा, रजिस्ट्रेशन कब लास्ट होगा इसका, फिजिकल के बारे में यानी कितने इसमें प्रोसेस होंगे, उसके बाद आपको लास्ट जॉब तक मतलब आपका सिलेक्शन तक कितने प्रोसेस होंगे सबके बारे में बताएंगे, और जितने कट ऑफ डेट इसके क्या होंगे, age लिमिट क्या होंगे, एज रिलैक्सेशन क्या होगा, सब कुछ इसमें बताते हैं आपको। और जितने भी फिजिकल एक्टिविटी होती है सबके बारे में हम जानकारी देंगे, आप लोग अंत तक बने रहिए। देखिए पहला साथ इसमें आप लोग समझ लें कि आपका जो स्टार्ट हो गया है जो रजिस्ट्रेशन वो छः जून से हो चुका है, स्टार्ट हो चुका है और बीस जुलाई तक इसमें रिक्रूटमेंट होगा, मतलब कि रजिस्ट्रेशन आप कर सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ पे देखेंगे, इस साइड आएंगे तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा फिजिकल जानकारी दे देते हैं हम कि cut off and date age limit इसकी क्या होगी। आप इसको देख सकते हैं। इसका जो age लिमिट यहाँ पे दिया अट्ठारह से तेईस साल के ही बच्चे इसमें एप्लीकेबल हो सकते हैं, लेकिन ट्रेड के हिसाब से थोड़ा सा अलग हो जाता है। इसमें कुछ जो कैटेगरी वाले बच्चे होंगे उनको रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा। इसमें आप देख सकते हैं कि एक अगस्त उन्नीस सौ निन्यानवे से एक अगस्त दो हज़ार चार तो इतने बच्चे इसमें शामिल हो सकते हैं। इतने इसमें एज रिलैक्सेशन भी है, जैसे बात करें एस सी एस टी को पाँच साल है, ओ बी सी को तीन साल का एज रिलैक्सेशन इसमें दिया गया है। और इसमें एक देख सकते हैं जो आपका यहाँ पे serving Assam rifles personnel general OBC दोनों का चालीस साल तक मांगा गया है, मतलब है इसमें। और चालीस साल और क्लर्क का है अप टू पैंतीस साल तक है। इसमें है कुछ जो कि आप लोग भी ज़्यादा ओवर एज हो गए हैं तो इसमें डाल सकते हैं, अगर तेईस से पच्चीस के ना बीच में हो तभी इसमें कुछ पोस्ट हैं जो आप डाल सकते हैं। चलिए इसमें आप यह पूरा का पूरा आप इस PDF के माध्यम से आप देख सकते हैं। इसको हम डाल डाल देंगे एप्लीकेशन को पूरा का पूरा टेलीग्राम पर, आप वहां से जाकर इसको एक बार देख सकते हैं अपने हिसाब से। चलिए आगे बताते हैं कुछ हम आपको इसमें। यहाँ पे एक्स सर्विसमैन जो है उनको तीन साल का डिडक्ट किया जाएगा, और एक्स सर्विसमैन जो ओबीसी वाले यूआर को तीन साल का छूट मिलेगा, और जो एक्स सर्विसमैन है उनको छः साल का रिलैक्सेशन मिलेगा इसमें। और आगे चलते हैं, इसमें फिजिकल कुछ देख लेते हैं। देखिए मेल फिजिकल के लिए अगर बात करें, चाहे वह जिस भी कैटेगरी के हों, उनको एक तरह से देखा जाए, उनका चेस्ट अगर देखा जाए तो 170 सेंटीमीटर होना चाहिए, नॉर्मली 80 सेंटीमीटर, यानी कि जो एक्सपेंडेड करने के बाद 85 सेंटीमीटर हो जाना चाहिए। यह हाइट है भाई 170, 170 सेंटीमीटर जो है ना, यहाँ पे दिया है, एक मिनट एक मिनट, चेस्ट है भाई, ये चेस्ट ही है। और यहाँ पर एक चीज़ यहाँ पे देख लीजिए थोड़ा सा, for male candidate expect those mentioned below, यहाँ पे आप देख सकते हैं नॉर्मली उनका जो चेस्ट होना चाहिए 80 सेंटीमीटर और फुलाकर 85 हो जाना चाहिए, यह चीज़ इसमें दिया हुआ है। यहाँ पर आप मेंशन देख सकते हैं। मिनिमम हाइट की बात किया गया है एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर है, और मैक्सिमम एक सौ सत्तर, एक सौ पैंसठ, एक से ज़्यादा ही होना चाहिए आपका। देख सकते हैं यहाँ पे एक सौ, एक सौ बासठ दशमलव दो है। यह किस कैंडिडेट के लिए है भाई, belonging to the scheduled tribes, scheduled tribes के लिए कितना है, एक सौ बासठ सेंटीमीटर है। यह जनरल के लिए था भाई, जो ऊपर था एक सौ सत्तर, अस्सी और पचासी, और नीचे जो ओबीसी वाले के लिए है, इसमें ओबीसी के लिए है एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर है उनका हाइट होना चाहिए, और उनका जो चेस्ट होना चाहिए नॉर्मल 78 और फुलाकर यानी एक्सपेंडेड कर कर 83 होना चाहिए। और यहाँ पर देखिए जो शेड्यूल कास्ट वाले हैं, शेड्यूल ट्राइब्स वाले हैं, इनका जो चेस्ट जो हाइट होना चाहिए एक सौ बासठ दशमलव पाँच होना चाहिए और जो इनका चेस्ट है सेवेंटी सिक्स और एक्सपेंड करके एट्टी वन होना चाहिए। अब यहाँ पर आ जाते हैं, थोड़ा सा मेल कैटेगरी की हाइट वगैरह की बात कर लेते हैं। देखिए मेल के लिए जो हाइट होगा नॉर्मल यानी कि यू आर के लिए एक सौ सत्तर होगा, वही ऊपर जो देखिए आप फीमेल के लिए एक सौ पचपन और नॉर्मली जो चेस्ट एक्सपेंड करके है एटी और एटी फाइव आपने देखा ऊपर, यहाँ पर आप देख सकते हैं। मेल फीमेल का आप देख चुके हैं और फीमेल कैंडिडेट के कैंडिडेट के लिए देख लीजिए। यहाँ पे सूबेदार के लिए बताने भाई, सूबेदार ब्रिज रोड कई सारे पोस्ट हैं, अभी नीचे लास्ट तक बने रहेंगे तो पोस्ट के बारे में जानकारी आपको मिल जाएगा। 155 सेंटीमीटर फीमेल का होना चाहिए, है ना। और ओबीसी के लिए भाई रिलैक्सेशन जो ओबीसी एससी एसटी होते हैं उनके लिए 155, ओबीसी के लिए 150 होना चाहिए लड़की में, गर्ल्स में कर लीजिए जो एससी एसटी से आते हैं। और उनका यहाँ पर आप देख सकते हैं चेस्ट एक्सपेंड करके इतना होना चाहिए और नॉर्मली 78 होना चाहिए। ये देख लीजिए एप्लीकेशन सूबेदार हवल, यहाँ पे हवलदार के लिए भाई, हवलदार क्लर्कियल पोस्ट के लिए थोड़ा सा इसमें हाइट डाउन हो जाता है। मेल कैंडिडेट का सेवन एक सौ पच्चीस, एक सौ पैंसठ हो जाता है और ओबीसी के लिए एक सौ बासठ हो जाता है, फीमेल का एक सौ पचपन, एक सौ पचास होता है। यहाँ पे चेस्ट के लिए सेवेंटी सेवन और एट्टी टू हो जाता है एक्सपेंड करके, थोड़ा सा घट जाता है। और शेड्यूल कास्ट का एक सौ बासठ हो जाता है। जितने भी इसमें हैं पोस्ट सबके इसमें अलग अलग दिया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं जो यह है आपका पैरामेडिकल फीमेल के लिए है, तो ये केवल फीमेल के लिए, इसमें चेस्ट वगैरह नहीं दिया है। आप देख सकते हैं यू आर का एक सौ एक सौ सत्तावन और ओबीसी का एक सौ पचपन, एस सी एस टी का यहाँ पे एस सी का देख सकते हैं, एस टी का देख सकते हैं एक सौ पचास। इसके बाद मिनिमम हाइट कैंडिडेट यह किसके लिए भाई, यह ईस्टर्न रीजन मिजोरम वगैरह के लिए है, जो ईस्टर्न रीजन वाले हैं सातों के सातों हमारे जो राज्य हैं वहाँ के एक सौ पचपन, एक सौ बावन दशमलव पाँच होना चाहिए। ये चीज़ आप देख सकते हैं। और शेड्यूल ट्राइब के लिए भाई यहाँ पे एक सौ सैंतालीस दशमलव पाँच रखा गया है इस वाले पोस्ट के लिए। अब यहाँ पे देख लीजिए आप थोड़ा सा कि एप्लीकेशन फ़ीस कितना लगेगा भाई, सौ से दो सौ रुपये लगेंगे। कुछ पोस्ट हैं जिसके लिए दो सौ भी देना पड़ सकता है और नॉर्मली सौ रुपये लगेंगे आपके। ये एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुका है, भर सकते हैं, अप्लाई कर दीजिए। इसके बाद किसी माध्यम से आप अप्लाई कर सकते हैं, चाहे ऑनलाइन चाहे एस बी I bank के माध्यम से आप अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है भाई, और आगे चलते हैं। तो आगे देखेंगे यहाँ पर आप कुछ पोस्ट दिए गए हैं, सबके अलग अलग हैं। जैसे ट्रेड टेस्ट स्किल होगा, पहले आप पहले आपका फिजिकल एफिशिएंसी होगा, फिर उसके बाद आपका ट्रेड टेस्ट स्किल होगा, जिस ट्रेड के लिए आप अप्लाई करेंगे उसके लिए आपका स्किल टेस्ट होगा, उसके बाद आपका रिटेन टेस्ट होगा, रिटेन टेस्ट होने के बाद आपका डिटेल यहाँ पर मेडिकल एग्जामिनेशन होगा, मेडिकल एग्जामिनेशन होने के बाद फिर मेरिट लिस्ट आएगा, आपको कॉल किया जाएगा भाई आप ट्रेनिंग पर ज्वाइन करेंगे। फिर उसके बाद पे स्केल जो होगा आपको उस हिसाब से दिया जाएगा, रिलैक्सेशन ऑफ एप्लीकेशंस, इसमें ये सारी चीज़ें आपको भरनी होंगी। अब आ जाइए देख लीजिए बहुत सारे ट्रेड हैं जिसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। टोटल ट्रेड की बात करें साथ ही तो देखिए ट्रेड है आपका ब्रिज रोड के लिए है, इसमें मेल कैंडिडेट को ज़्यादा अपॉर्चुनिटी मिलेगा, अट्ठारह से तेईस साल इसमें एज होगा लिमिट। इसके बाद ट्रेड क्लर्क का है, इसमें भी लगभग अट्ठारह से पच्चीस साल होगा, इसमें तीस वर्ड आपको टाइपिंग भी होना चाहिए, हिंदी चाहे इंग्लिश।
इसके बाद आपका टाइम अलाउड दस मिनट के अंदर आपको पैंतीस मतलब इस तरह उसको किया जाएगा, उसको टेस्ट लिया जाएगा बच्चों का। पर जो मिनट होगा आपका तीस वर्ड होना चाहिए, है ना, हिंदी टाइपिंग के लिए मिनिमम तीस वर्ड एक मिनट के लिए, और इंग्लिश के लिए मिनिमम पैंतीस वर्ड एक मिनट में, ठीक है भाई। इसके बाद ट्रेड रीजनल रिलीजियस टीचर के लिए इसमें है, देख लीजिए इसमें भी अट्ठारह से तीस साल मांगा गया है, इसको आप भर सकते हैं। और ट्रेड ऑपरेटर रेडियो के लिए भी है, इसमें सीट है, और इसमें अठारह से पच्चीस साल मांगा गया है। इसके बाद ट्रेड रेडियो मैकेनिक के लिए इसमें जो एज एज है अठारह से तेईस साल मांगा गया है। You you are की बात हो रहा है भाई, और सभी लोग तीन साल पाँच साल जोड़ के चलेंगे जो कैटेगरी वाले बच्चे हैं। और इसमें अगर देखेंगे ट्रेड ट्रेड आर्मेर के लिए है बच्चा, इसमें भी है भाई आपका। इसके बाद ट्रेड नर्सिंग असिस्टेंट के लिए भी है, टेंथ पास इसमें भर सकते हैं केवल, और अठारह से तेईस भाई टेंथ पास हैं आप तो इसके लिए अप्लाई अप्लाई कर सकते हैं सारे पोस्ट के लिए, लगभग लगभग टेंथ और ट्वेल्थ ही हैं, लगभग ट्वेल्थ वाले भी, टेंथ वाले भी और ग्रेजुएशन वाले भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ट्रेड पे पैरामेडिकल के लिए भाई अट्ठारह से पच्चीस साल है, आप अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर ट्रेड वॉचमैन के लिए है भाई अठारह से तेईस साल, तो ये भी अप्लाई कर सकते हैं। यह रहा आपका पूरी जानकारी। यहाँ पर नीचे आपको पूरा का पूरा ये एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा, मतलब ये पूरा का पूरा PDF आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, curren't heaven के नाम से टेलीग्राम है, वहाँ पे ज्वाइन हो जाइए। इसको पूरा का आप देख सकते हैं एक बार में, एक नज़र दौड़ा कर देख सकते हैं कि इसमें क्या और चीज़ें हैं जो हमने छोड़ दिया है, आप इसे देख लेंगे। ये पूरा रहा, पूरा हमने समराइज कर दिया, इसमें कोई चीज़ हमने छोड़ा तो नहीं है। इसको आप देखिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए जो आपके छोटे भाई बहन हैं, जहाँ उनके तक पहुँचे और वो भर सकें, अप्लाई कर सकें। बहुत अच्छे जॉब होते हैं साथ ही, या आपके असम रीजन में जितने भी पश्चिम बंगाल वाला पोस्टर हैं वहाँ पर इनको तैनात किया जाता है और काफ़ी अच्छी इसमें सैलरी भी मिलती है। धन्यवाद।